हेलो फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ चयन सेवा आयोग द्वारा जैसा कि homeopathic pharmacist की वैकेंसी निकल कर आ गई है और आप लोग उसमें आज 20 जून से आवेदन कर सकते हैं। तो आप लोग आवेदन कैसे करेंगे, स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं कैसे आप फॉर्म को ऑनलाइन फिल करेंगे, घर बैठे आप फॉर्म कैसे भर पाएंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, संपूर्ण जानकारियां आप लोगों को मिलने वाली हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की, आपके सामने खुली हुई है। U P triple S C dot G O V dot in आप गूगल क्रोम में लिखकर सर्च करेंगे तो इस प्रकार से इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। जैसे ही आप नोटिफिकेशन एडवर्टीजमेंट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे इस प्रकार से इंटरफेस खुल करके आएगा। यहाँ लिखा हुआ है एडवर्टीजमेंट नंबर, एडवर्टीजमेंट डेट यहाँ दिया गया है, registration start date, fees deposition और एप्लीकेशन मॉडिफिकेशन की डेट यहाँ दी गई है। तो रजिस्ट्रेशन आपका जैसा कि आज से शुरू हो रहा है बीस छः दो हज़ार चौबीस, अंतिम तिथि जो इसकी बताई गई है वो उन्नीस सात दो हज़ार चौबीस है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है अप्लाई पर। जैसे आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे इसका इंटरफेस खुल करके आपके सामने आ जाएगा। यहाँ नीचे देखेंगे लिखा हुआ है post vacancy examination name homeopathic pharmacist, minimum age 21 years, maximum जो है 40 इयर्स बताई गई है। टोटल वैकेंसी अगर बात करें, इस पर आप क्लिक करेंगे तो टोटल वैकेंसी खुल करके आ जाएंगे, जैसा कि तीन सौ सत्तानवे पोस्टों भर्तियां होने जा रही है। आप लोग यहाँ क्लिक करना है सबमिट एप्लीकेशन पर। जैसे आप सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट स्टेप खुल करके आएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है click to view post vacancy. अगर आप देखना चाहते हो यहाँ भी वैकेंसियों के बारे में देख सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ चेक बॉक्स लिखा हुआ है I have read the instructions and accept the above declaration, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर I agree पर क्लिक करना है। जैसे आप I agree करेंगे अगला स्टेप खुल करके आएगा पर्सनल डिटेल्स या थ्रू ओटीपी, किस माध्यम से आप लॉगिन करना चाहते हैं। तो पर्सनल डिटेल्स के द्वारा करना चाहते हैं, हम पीटी रजिस्ट्रेशन नंबर भरेंगे, दिया गया है pet registration number, date of birth यहाँ आपको भरनी है, यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल जो भी आप पे लागू होता है। फिर लिखा है are you domicile of UP, UP के निवासी तो यस करेंगे, अदर स्टेट से यहाँ पर है तो नो करेंगे। कैटेगरी क्या है आपकी उसे आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, E W S, O B, S C, S T जो भी होता है आपके ऊपर लागू होता है उसे आप भरेंगे यहाँ से। फिर यहाँ पर दिया गया है वेरिफिकेशन कोड, ये वेरिफिकेशन कोड होता है, इसे आपको यहाँ पर फिल करना है। सबसे पहले हम यहाँ पर भरेंगे जो है पेट रजिस्ट्रेशन नंबर। डिटेल्स को भरने के बाद हम क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। Please confirm to proceed, okay करना है आपको। जैसे आप ओके करेंगे आपका जो फॉर्म है ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले लिखा हुआ है इन स्टेप्स में आपको फॉर्म सबमिट करना है। जैसे सबसे ऊपर लिखा है photo and signature, other details, Fees deposition and final submission और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म। इन स्टेप्स में आपको फॉर्म भरने हैं। सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे जो आपने पीटी रजिस्ट्रेशन में डिटेल्स भरी थी, वो डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। यदि यहाँ लिखा हुआ है are you claiming any additional age relaxation यहाँ दिया गया है, अगर आप एज में छूट चाहते हैं तो यहाँ पर आप यस करेंगे, नहीं तो इसे नो ही रखेंगे। इस पर क्लिक करेंगे और हम नो कर देंगे। बाकी डिटेल्स यहाँ पर देख सकते हैं कि सारी डिटेल्स यहाँ पर भरी हैं, जो भी आपने पहले पीटी रजिस्ट्रेशन में भरी हैं, इसमें कोई बदलाव आप नहीं कर पाएंगे। संपूर्ण जानकारियां जो पहले की हैं वही यहाँ शो कर रहा है। यहाँ पर आपको जो हाई स्कूल की डिटेल्स है वो भरी रहेगी। आप चाहें उसमें बदलाव करना चाहें तो प्राप्तांक और पूर्णांक में कर सकते हैं, अन्यथा इसमें कोई बदलाव आप नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ स्क्रॉल डाउन करेंगे, देखेंगे लिखा हुआ है कि माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट की परीक्षा विज्ञान के साथ गणित या जीव विज्ञान समूह अथवा सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष कोई परीक्षा आपने अवश्य उत्तीर्ण कर ली हो, तो आपको यहाँ पर जो लिखा है एक्वायर्ड लिखा हुआ है, इसे आपको यस करना है। यहाँ पर आपको भरना है बोर्ड, जैसे आपने यूपी बोर्ड से किया तो यूपी बोर्ड लिखेंगे, सीबीएसई बोर्ड, आईसीएसई बोर्ड, जो भी आपका बोर्ड है उसे आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। फिर जो नेक्स्ट दिया गया है वो दिया गया है कि आपने किस वर्ष पास किया है, इंटरमीडिएट आपने किस वर्ष क्वालिफाई किया उसे आप सेलेक्ट करेंगे, उसका रोल नंबर क्या है आप इसे भरेंगे। फिर नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है कि इशू डेट, आपकी जो मार्कशीट होगी वो मार्कशीट में आपको देखने को मिल जाएगा, डेट पड़ी होगी, जिस डेट में आप इशू हुई है मार्कशीट वो डेट यहाँ पर भरनी है। फिर लिखा है परसेंटेज सिस्टम, ग्रेड सिस्टम, तो अगर आप यूपी बोर्ड से हैं तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है परसेंटेज सिस्टम। अगर आप सीबीएसई बोर्ड हैं या अन्य बोर्ड से हैं जिसमें ग्रेडिंग सिस्टम है तो आपको यहाँ ग्रेड चुनना होगा और ग्रेड जब आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको सीजीपीए भरना होता है। सीजीपीए डिटेल्स यहाँ पर मांगी जाती है। लिखा हुआ है कि कन्वर्टेड परसेंटेज वैल्यू रिक्वायर्ड, यहाँ पर आपको परसेंटेज भरना है, बाकी डिटेल्स नहीं भरनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद हम यूपी बोर्ड के लिए परसेंटेज सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर आपको भरना है अपना प्राप्तांक, ऑब्टेनेड मार्क्स और टोटल मार्क्स यहाँ भरने हैं। फिर जो नेक्स्ट नंबर दो पे दिया गया है कि दो वर्ष, दो नंबर पे दिया गया है कि सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से दो वर्षीय होम्योपैथिक फार्मासिस्ट डिप्लोमा अवश्य प्राप्त होना चाहिए। यहाँ पर आपको यस करना है। फिर आपने डिप्लोमा जो किया है किस बोर्ड या इंस्टीट्यूट से किया है, किस वर्ष आपने पास किया है, रोल नंबर क्या है और इशू डेट क्या है, यहाँ से आपको वही सेलेक्ट कर लेना है, ग्रेडिंग सिस्टम या परसेंटेज जो भी लागू होता है। फिर नंबर तीन पे दिया गया है कि सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त अथवा अनुरक्षित किसी संस्था से तीन महीने का होम्योपैथिक फार्मासिस्ट प्रशिक्षण प्राप्त किया हो, तो उसे यहाँ पर आप यस करेंगे। कहाँ से आपने प्रशिक्षण लिया है तीन महीने का। चार पे दिया गया है कि homeopathic medicine board Uttar Pradesh में पंजीकृत होना अनिवार्य है, तो आपका जो है पंजीकरण होम्योपैथिक मेडिसिन बोर्ड में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। वो डिटेल्स यहाँ भरनी है, इसे आपको यस करना है। सभी कॉलम्स को आपको यस करना है और उसके बाद यहाँ डिटेल्स को भरनी है। संपूर्ण जानकारियां भरने के बाद में हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करते हैं तो इसका अगला स्टेप खुल करके आ जाएगा, जहां से आपको आगे की डिटेल्स भरनी है।
यहाँ आप देख सकते हैं कि जो डिटेल्स भरी गई हैं रजिस्ट्रेशन के समय यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म के लिए ये सभी यहाँ शो कर रही हैं। अब click here for photo and signature के लिए आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपलोड करना है अपना जो है एज प्रूफ के लिए हाई स्कूल मार्कशीट अपलोड यहाँ करेंगे और कास्ट सर्टिफिकेट ये आपको यहाँ पे भरना है। भरी है पीटी में वो यहाँ पर शो कर जाएगा। इसे आपको चेक बॉक्सों को एक्टिव कर लेना है और उसके बाद यहाँ से आपको सेव एंड प्रोसीड करना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जो है एज के लिए हाई स्कूल डिटेल्स भरेंगे। डिटेल्स को भरने के बाद जैसे ही आप अपडेट पर क्लिक करेंगे तो जो क्रॉस बना हुआ है अपडेट डिटेल्स पर करते ही वो ग्रीन कलर में शो कर जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो है ग्रीन हो, हो चुका है। यहाँ से आपको इसी तरीके जाति की डिटेल्स भरनी है। इसी प्रकार से जैसे हम जाति की डिटेल्स भर के अपडेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है ये भी ग्रीन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ग्रीन कलर में शो करेगा। इसे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको भरना है कैप्चा कोड। जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इसे आप यहाँ पर फिल करेंगे और फिल करने के बाद में जैसे लिखा हुआ है कि सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और ओके करेंगे। यहाँ पर ओके करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि proceed to payment of fee and final submission, preview edit. यहाँ से आप अपने फॉर्म को देख सकते हैं, जो गलतियां हैं उसे आप सुधार सकते हैं। यहाँ पर एक बार मौका आपको मिलेगा सुधारने का। अगर कोई गलती है तो उसे आप देखकर यहाँ से एडिट कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि आपके द्वारा भरी गई संपूर्ण जानकारियां सही हैं तो यहाँ से आपको क्लिक करना है, कैप्चा कोड भरना है और प्रोसीड सेव एंड प्रोसीड पर फिर से क्लिक करना है। अब जैसे ही हम proceed to payment of fees and final submission पर क्लिक करते हैं तो अगला स्टेप खुल करके आ जाएगा। यहाँ से आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे करने हैं। जैसा यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है, इसकी जो फीस है इस पर आप क्लिक करेंगे, नीचे बताया गया है click here to pay, okay करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं तो इसका अगला स्टेप खुल करके आएगा। यहाँ से आपको फीस पेमेंट के लिए एसबीआई दिया गया है, State Bank of India select करना है और यहाँ से फिर इसको जो है द रिक्वेस्ट फॉर रिफंड यहाँ पर दिया गया, रिफंड एलिजिबल यहाँ पर डिटेल्स भरी हुई है, इसे आपको चेक करना है और प्रोसीड फॉर फीस डिपोजिशन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको फिर से प्रोसीड पर क्लिक करना है और प्रोसीड पर क्लिक करते ही पेमेंट के लिए अगला पोर्टल खुल करके आ जाएगा। यहाँ से आपको पेमेंट किस माध्यम से करना है, यूपीआई के माध्यम से या credit card, debit card, NEFT, जैसे भी आप करना चाहें, यूपीआई से करना चाहें, क्यूआर कोड से करना चाहते हैं तो क्यूआर सेलेक्ट करेंगे, पे नाउ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप पे नाउ पर क्लिक करते हैं तो इसका अगला स्टेप खुल करके आ जाएगा। यहाँ से आपको इस क्यूआर को स्कैन कर लेना है और क्यूआर स्कैन होते ही आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। अपने फॉर्म की आप फाइनल सबमिट कॉपी निकाल सकते हैं, जैसा कि इस तरीके से आप लोग स्टेप बाय स्टेप अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो जिसमें आपने जाना कि आप UP triple S C homeopathic pharmacist का फॉर्म कैसे सबमिट करेंगे। अगर आपकी कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।